तो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 10 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में उड़ीसा के 33वें चीफ जस्टिस के रूप में अभी किसने शपथ ली है? तो आंसर होगा सुभाषिश तालापात्रा ने। तो याद रखना अभी न्यायमूर्ति सुभाषिश तालापात्रा इन्होंने उड़ीसा हाईकोर्ट के 33वें चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली है। और इनको शपथ किसने दिलाई? तो कौन दिलाते हैं? जो राज्य के गवर्नर होते हैं। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? प्रोफेसर गणेशी लाल ने। अच्छा देखो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स मैं आपको रिवाइज कराता हूँ और ये चीफ जस्टिस ही बने किसी न किसी राज्य के और वो भी इसी साल। जैसे कि अभी अप्रैल महीने में त्रिपुरा हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने थे अपरेश कुमार सिंह नाम है। अभी राजस्थान हाईकोर्ट के नए बने थे एजी मसीह, पूरा नाम है ऑगस्टिन जॉर्ज मसीह। अभी आंध्र प्रदेश के बने थे धीरज सिंह ठाकुर। और बॉम्बे हाईकोर्ट के अगर पूछूं तो ये ये भी अभी नए बने थे। मतलब जो भी मैं आपको नाम बता रहा हूं ना ये इसी साल 2023 में अपॉइंट हुए हैं। तो बॉम्बे हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने? देवेंद्र कुमार उपाध्याय। वहीं बात करें अगर छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट की तो रमेश सिन्हा बने। गुवाहाटी हाईकोर्ट में बने थे अभी संदीप मेहता। और गुजरात हाईकोर्ट में अभी बनी थी सुनीता अग्रवाल। अभी वैसे हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट में बने थे रामचंद्र राव। और कर्नाटक हाईकोर्ट में कौन बने? पीबी वराले। तो ये सारे ध्यान रखना आप, ये सारे हम पढ़ चुके हैं Current Affairs में। और अभी उड़ीसा के नए बन गए हैं सुभाषिश तालापात्रा, ये नाम भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए अभी हाल ही में विश्व आदिवासी दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 9 अगस्त को। तो विश्व आदिवासी दिवस या स्वदेशी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस भी आप इसे कह दीजिए। तो दुनिया की स्वदेशी आबादी के बारे में जागरूकता बढ़ाने और उनके अधिकारों की रक्षा करने के लिए हर साल 9 अगस्त को ये दिन मनाया जाता है। अच्छा बात करें इस बार की थीम क्या है, तो आत्मनिर्णय के लिए परिवर्तन के एजेंट के रूप में स्वदेशी युवा, इस बार किसकी थीम है। और जब भी बात आती है आदिवासियों की तो ट्राइफेड का नाम आपके जहन में आना चाहिए। ट्राइफेड ये जनजातीय क्षेत्र में जो जनजातियों के जो उत्पाद होते हैं, उनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं, उनको बेचने के लिए एक संघ है, ट्राइफेड उसका नाम है, जिसकी स्थापना होती है 1987 में, नई दिल्ली में मुख्यालय है। अच्छा वैसे जनजातीय मंत्री कौन है? Tribal affairs minister Arjun Munda है और इनका निर्वाचन क्षेत्र खूंटी झारखंड है। अभी इस साल आदि महोत्सव हमने मनाया नई दिल्ली में और पिछले साल वाला आदि महोत्सव मनाया गया था मंडला मध्य प्रदेश में। अच्छा एक और प्रश्न इससे संबंधित मैं आपसे पूछूं तो पहला जनजातीय खेल महोत्सव यह भी कहां पे हुआ था? अभी हुआ था इसी साल, तो आंसर होगा उड़ीसा में।
वैसे जनजातीय गौरव दिवस कब मनाया जाता है आप सभी जानते हो, 15 नवंबर को। किनकी जयंती होती है? बिरसा मुंडा जी की जयंती होती है। बिरसा मुंडा से दो प्रश्न बनेंगे आपके। एक तो भारत का जो सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम है ना, ये उड़ीसा में है, उड़ीसा के राउरकेला में, जहाँ पे अभी मेंस हॉकी वर्ल्ड कप हुए थे इस साल के स्टार्टिंग में, तो उसका नाम ही, उस स्टेडियम का नाम बिरसा मुंडा जी के नाम पे रखा गया। वैसे कंफ्यूज करने के लिए आपसे पूछा भी जा सकता है कि बिरसा मुंडा के नाम पे एयरपोर्ट कहाँ पर है, तो वो उड़ीसा में नहीं है, वो रांची झारखंड में है। ये आप जरूर ध्यान रखना। और देखो अभी तक जब भी डे वाला क्वेश्चन आ रहा है, अगस्त के सारे इंपॉर्टेंट डेज मैं आपको रिवाइज करा रहा हूँ। आज मैं आपको रिवाइज नहीं कराऊंगा, आज आप खुद से कोशिश करो कमेंट बॉक्स में अगस्त के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हैं उनको लिखने की, क्या आपको याद है, ये पता चल जाएगा आपको। हम बढ़ते हैं आगे। और हाँ गाइज, आप देख सकते हो ये Daily Current Affairs जो मैं आप लोगों के लिए लेकर के आता हूँ, इसको मैं खुद बहुत समय देता हूँ। इसमें Current Affairs आपको मिलेगा, उससे संबंधित जो Current Affairs आप पहले पढ़ चुके हो वो मैं यहाँ पे लेकर के आता हूँ, साथ में जो स्टैटिक यहाँ पे बन सकते हैं वो मैं आपके साथ जोड़ करके इसको बताने की कोशिश करता हूँ। और जितने भी आपके जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम जहाँ पे Current Affairs आती है वहाँ पे आपको क्वेश्चंस यहाँ से आराम से देखने को मिलेंगे, बशर्ते Daily Current Affairs आप बिल्कुल ध्यान से पढ़ते हो, नोट्स बनाते हो। और अगर नोट्स भी नहीं बनाते हो तो डेली साथ के साथ रिवाइज करते चलो, क्योंकि बार बार मैं एक ही एक चीज़ को बार बार रिवाइज कराता हूँ। अभी SSC के एग्जाम्स हुए थे, उसमें जो Daily Current Affairs के क्वेश्चन आए यहाँ से आपको आराम से देखने को मिल जाएंगे। और अभी संडे को यूपीएससी सीएपीएफ का जो परीक्षा हुआ था उसमें Current Affairs के काफ़ी सारे क्वेश्चन अपने Daily Current Affairs से आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप यहाँ पे Current Affairs पढ़ते हो तो आराम से आप सभी क्वेश्चंस को टच कर पाओगे। तो आराम से मस्त होकर Current Affairs पढ़ो, टाइम टू टाइम चीज़ों को रिवाइज करते रहो। और रिवीजन के लिए बार बार वीडियो नहीं देखना है, एक बार वीडियो देख लिया। Crack exam एप्लीकेशन पे मैं टेस्ट इनका तैयार करता हूँ, वहां जाकर के क्विज लगाओ, बिल्कुल फ्री में क्विज है, फ्री में पीडीएफ है, फायदा उठाओ। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने गृह लक्ष्मी योजना 2023 को शुरू किया? तो आंसर होगा तेलंगाना। तो अभी तेलंगाना सरकार ने गृह लक्ष्मी योजना को शुरू किया है। तो इसमें क्या होगा? इसमें एसटी, एससी और बीसी समुदायों की महिलाओं को वित्तीय सहायता दी जाएगी। क्यों? काई के लिए? ताकि उन्हें घर का निर्माण करने या उसे सुधारने में मदद मिल सके। और कितना पैसा मिलेगा? तो प्रत्येक लाभार्थी को एक बार की सहायता राशि के रूप में 3 लाख रुपए दिए जाएंगे। तो अगर एक लाइन में बोलें तो ये योजना का उद्देश्य क्या है? महिलाओं को सशक्त करना और उन्हें किफायती आवास की पहुंच प्रदान करना। योजना का नाम है गृह लक्ष्मी योजना। शुरू किसने किया? तेलंगाना ने। अच्छा, लक्ष्मी से एक और योजना है लाडली लक्ष्मी योजना, किसने शुरू किया इसको? मध्य प्रदेश में। और एक लक्ष्मी सिंह का नाम आपको याद होगा, उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर जो बनी थी, ये इसी साल बनी थी, ज्यादा पुरानी बात नहीं है। लक्ष्मी सिंह उनका नाम है।
और देखो योजनाओं की बात है तो कुछ इंपॉर्टेंट योजनाएं मैं आपको रिवाइज कर रहा हूँ। एक तो अभी अमृत धरोहर योजना ये शुरू की थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, किसके लिए? रामसर स्थलों के संरक्षण के लिए। और उसी के साथ मिष्टी योजना भी शुरू की थी मैंग्रोव वनस्पति के संरक्षण के लिए। अच्छा, मुख्यमंत्री सीखो और कमाओ योजना ये किसने शुरू की? मध्य प्रदेश ने। मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना झारखंड की है। मातृभूमि योजना उत्तर प्रदेश ने शुरू की। और कुछ लेटेस्ट अगर आपको बताऊं तो अभी शुभ यात्रा योजना शुरू की केरल ने। और अभी अल्पसंख्यक समुदायों से संबंधित छात्रों को निःशुल्क कोचिंग देने के लिए एक योजना शुरू हुई थी, क्या नाम है उसका? नया सवेरा योजना। अभी एक पंचायत एक खेल का मैदान योजना केरल ने शुरू की। अम्मा और बहिनी योजना सिक्किम की है। हर घर गंगाजल कार्यक्रम बिहार ने बिहार ने शुरू किया। प्राणवायु देवता पेंशन योजना हरियाणा की है। अभी क्रेच नीति शुरू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना? चलो इसका उत्तर दो कमेंट बॉक्स में, देखते हैं किस किस को पता है। हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में कमरे के तापमान वाले सुपर कंडक्टर जिसका नाम रखा है एल के नाइनटी नाइन, इसकी खोज किसने की है? तो आंसर होगा साउथ कोरिया। तो अभी साउथ कोरिया के वैज्ञानिकों ने एक ऐसी सामग्री खोजी है जो कमरे के तापमान पर भी सुपर कंडक्टर की तरह बिहेव कर रहा है और उसी को नाम दिया है एल के नाइनटी नाइन। देखो अगर ऐसा वास्तव में हुआ ना दोस्तों तो ये दुनिया में क्रांति ले आएगा। अब आप पूछोगे कैसे क्रांति ले आएगा भाई साहब, इसमें ऐसे कौन सी बड़ी बात होगी? तो देखो कंडक्टर के बारे में आपने सुना है, चालक के बारे में तो पढ़ा होगा फिजिक्स में, जिसमें से करंट पास हो जाती है। जैसे आपके घर में जो बिजली के तार हैं, खंभों पे तार डले हुए हैं, वो कंडक्टर हैं। पर उन सभी में एक समस्या है कि उनमें एक रेजिस्टेंस होता है, यानी कि प्रतिरोध, जो धारा प्रवाह को, करंट के फ्लो का विरोध करता है, उसे अपोज करता है। चाहे कंडक्टर में ये रेजिस्टेंस कम होता है लेकिन होता तो है, और उसी रेजिस्टेंस के कारण जो वायर है वायर है वो गर्म हो जाते हैं, लगातार उसमें करंट बहती रहती है, उसके कारण वो क्या होते हैं, गर्म हो जाते हैं। गर्म होना क्या संकेत कर रहा है या क्या बताता है गर्म होना, तार का गर्म होना, कि वहां पे एनर्जी का लॉस हो रहा है। भाई फिजिक्स में आप पढ़ोगे, फिजिक्स में बेसिकली पढ़ा क्या जाता है, अगर एक लाइन में बोला जाए तो पूरी फिजिक्स को आप कंप्लीट करो एक लाइन में, तो पूरी फिजिक्स में आप पढ़ते हो एनर्जी के बारे में। एनर्जी की एक फॉर्म को दूसरे फॉर्म में हम ट्रांसफर करते रहते हैं किसी न किसी रूप में, यही फिजिक्स है। तो जब तारों में से धारा प्रवाह हो रही है, करंट फ्लो हो रही है, तो उस रेजिस्टेंस के कारण जो उस धारा को अपोज कर रहा है तो वो तार गर्म हो जाता है। गर्म होने का मतलब हीट एनर्जी, तो आपकी जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है वो हीट एनर्जी के रूप में वहां पे लॉस हो रहा है। और हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं आइडियली कि रेजिस्टेंस जो है, ये जो प्रतिरोध है, ये जीरो हो जाए, ताकि लॉस ना हो, नुकसान ना हो।
और ऐसा एक ही शर्त पे होता है अगर हम सुपर कंडक्टर की तरह इसको काम में ले तो। लेकिन सुपर कंडक्टर में क्या दिक्कत आती है, वो बहुत कम टेम्परेचर पे काम करता है। अगर बहुत कम टेम्परेचर उसको देंगे तो वो सुपर कंडक्टर की तरह बिहेव करेगा, जिसमें आपका प्रतिरोध रेजिस्टेंस जीरो हो जाएगा लगभग और आपका लॉस नहीं होगा। पर वो प्रैक्टिकल कंडीशन तो है नहीं कि हर जगह हम मिनिमम टेम्परेचर कर दें, फिर तो हमें अंटार्कटिका में रहने जाना पड़ेगा भैया। तो अभी तो इसका समाधान ढूंढा है अभी साउथ कोरिया ने। साउथ कोरिया ने कहा कि रूम टेम्परेचर पे ऐसी सामग्री हमने ढूंढी है जो सुपर कंडक्टर की तरह काम कर रही है और उसी का नाम इन्होंने रखा है एल के नाइनटी नाइन। तो इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि अगर ऐसा हो गया तो मजा आ जाएगा। तो ये अच्छा प्रश्न है, इसको ध्यान रखना। अच्छा, जो साइंस से जुड़े हुए स्टूडेंट हैं वो तो समझ में आ जाएगा, लेकिन जो शायद आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं वो कंफ्यूज हो सकते हैं। ये हमने पढ़ा सुपर कंडक्टर, और एक और टर्मिनोलॉजी आप सुनोगे वो है सेमीकंडक्टर। तो दोनों अलग अलग है भैया, है ना। सुपर कंडक्टर के बारे में तो मैंने आपको बता दिया। एक सेमीकंडक्टर होता है, ये भी हम कई बार Current Affairs में पढ़ चुके हैं। जैसे कि एक उदाहरण मैं आपको दूं तो एक प्रश्न भी बन जाएगा कि सेमीकंडक्टर पॉलिसी को लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन सा बना, तो आप कहोगे गुजरात। तो वहां पे आपने सेमीकंडक्टर के बारे में पढ़ा था। थोड़ा सा मैं आपको बताऊं उसके बारे में तो देखो, सेमीकंडक्टर एक तरह से दोगलापन होता है, दोगला दोगला इंसान समझ, दोगला मटेरियल सामग्री समझ लो कि लो टेम्परेचर पे तो वो इंसुलेटर की तरह काम करता है, मतलब जिसमें से करंट फ्लो नहीं हो पाता, और थोड़ा सा टेम्परेचर हम बढ़ा देते हैं तो वो कंडक्टर की तरह काम करता है, मतलब वो इधर भी और उधर भी ऐसे काम करता है। कई बार आपके फिजिक्स में एग्जाम में आ जाता है, अगर आपकी साइंस आती है तो, कि सेमीकंडक्टर का बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, तो सिलिकॉन है और है और जर्मेनियम है। पर यहाँ पे देखो साउथ कोरिया की बात है तो ये रहा मैप में साउथ कोरिया, कैपिटल सियोल है, करेंसी है साउथ कोरियन वॉन, और नए प्रेसिडेंट बने थे युंग सुक येओल उनका नाम है। और साउथ कोरिया ने कहा था कि 2025 तक वो दुनिया का पहला तैरता हुआ शहर बना लेगा। और अभी साउथ कोरिया ने दुनिया के सबसे बड़े hydrogen fuel cell power plant का भी उद्घाटन किया था। और अगर आपसे पूछे ना कि नाटो साइबर रक्षा समूह में शामिल होने वाला पहला एशियाई देश कौन सा बना था, तो वो यही है साउथ कोरिया। और अभी साउथ कोरिया ने पहला कमर्शियल ग्रेड सैटेलाइट को लॉन्च किया था, जिसका नाम है नेक्स्ट जनरेशन स्मॉल सैटेलाइट 2। किस रॉकेट से? नूरी रॉकेट से। अब आप मुझे कमेंट में टाइप करके बताओ कि नूर रॉकेट ये किसका है, किस देश का है नूर रॉकेट, बताओ। वैसे साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के बीच की जो बॉर्डर लाइन है उसको क्या कहते हैं? थर्टी एट्थ पैरेलल कहते हैं, ये भी ध्यान रखना। चलिए फिर बताइए, अभी रक्षा मंत्रालय के कंप्यूटर्स में अब माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम की जगह किसका इस्तेमाल किया जाएगा? तो आंसर होगा माया ऑपरेटिंग सिस्टम। तो अब इस साइबर खतरों को ध्यान में रखते हुए हमारे रक्षा मंत्रालय ने यह फैसला किया है कि अब रक्षा मंत्रालय में जो भी कंप्यूटर्स हैं वहां पर माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम की जगह हम अपना घरेलू रूप से विकसित ऑपरेटिंग सिस्टम जिसका नाम रखा गया है माया, तो माया ऑपरेटिंग सिस्टम का हम इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि रक्षा मंत्रालय का मानना है कि ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म पर आधारित ये जो नया ऑपरेटिंग सिस्टम है ये साइबर सुरक्षा को बढ़ावा देगा। तो माया ऑपरेटिंग सिस्टम का निर्माण ये ओपन सोर्स उबंटू फ्रेमवर्क का उपयोग करके किया गया है। और निर्माण किया किसने? तो डीआरडीओ, सीडेक पुणे और राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने मिलकर के इसका निर्माण किया। तो ये आप ध्यान रखना, इसका नाम है माया। माया रे माया कैसी कैसी है तेरी काया, मत कर माया का अहंकार मत कर। अच्छा, माया से संबंधित दो प्रश्न मैं आपको और बताऊं। अभी एक बुक भी आई थी, बुक का नाम है माया मोदी और आज़ाद। इस बुक को लिखा है सुधा पाई और सज्जन कुमार ने। और वैसे आपको बताऊं तो माया नाम का एक रोबोट भी हम लोगों ने पढ़ा था, जिसे कर्नाटक के छात्रों ने बनाया था। अच्छा, वैसे ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करते हैं, चलो आप ये प्रश्न का उत्तर देना, ये कंप्यूटर से संबंधित प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूं। पहला ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा था? ये आप ही के लिए होमवर्क प्रश्न है, नहीं आता तो सर्च करो और कमेंट बॉक्स में टाइप करो। सर्च करोगे तो इस बहाने आपको याद रहेगा ये, इसलिए मैं डायरेक्ट नहीं बता रहा। वैसे एक क्वेश्चन मैं आपको जरूर बताऊंगा जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए, कि भारत का पहला स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है भरोस, मतलब भारत ऑपरेटिंग सिस्टम। अब दूसरा प्रश्न बनेगा, इसका निर्माण किसने किया? तो आईआईटी मद्रास ने इसको बनाया है, कई बार बता चुका हूं मैं आपको। अच्छा, एक चाइना ने भी तो अभी अपना खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया था, उसका नाम क्या रखा था? ओपन काइलिन। ओपन काइलिन इसका नाम रखा था चाइना ने। हमारा तो ये माया है और उसका ओपन काइलिन है, ये आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। अच्छा, इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी विश्व शेर दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 10 अगस्त को। तो याद रखना हर साल 10 अगस्त को वर्ल्ड लायन डे के रूप में मनाया जाता है। एक्चुअली में पिछले 100 वर्षों में शेरों की आबादी 80% तक कम हो गई, इसलिए शेरों के संरक्षण और सुरक्षा के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए ये दिन हम मनाते हैं। पहली बार इसको 2013 में मनाया गया था। ये तो शेर दिवस हो गया। अभी बाघ दिवस, टाइगर डे हमने कब मनाया था? 29 जुलाई को मनाया था, वो भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में मणिपुर हिंसा से प्रभावित लोगों के राहत और पुनर्वास के लिए उच्चतम न्यायालय ने किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया? तो आंसर होगा गीता मित्तल। आपको बताएं, मणिपुर हिंसा किन दो समुदायों के बीच चल रही है? कुकी और मैतेई समुदाय के बीच। और गीता मित्तल, इनका नाम आपने जरूर सुना होगा, ये जम्मू कश्मीर की पूर्व चीफ जस्टिस रह चुकी है और अभी इन्हीं की अध्यक्षता में सुप्रीम कोर्ट ने एक समिति का गठन किया है। क्यों क्यों किया? तो मणिपुर हिंसा से प्रभावित लोगों के राहत और पुनर्वास के लिए। और आपको याद होगा इसी साल गृह मंत्रालय ने लद्दाख के लिए भूमि और रोजगार सुरक्षा उपायों पर चर्चा करने के लिए एक समिति का गठन किया था। किसकी अध्यक्षता में? नित्यानंद राय, ये गृह राज्य मंत्री हैं। और कुछ समय पहले सेबी ने, security and exchange board of India ने उषा थोराट की अध्यक्षता में म्यूचुअल फंड पर सलाहकार समिति का पुनर्गठन किया था। और आरबीआई ने बैंकों की उपभोक्ता सेवाओं में सुधार के लिए बीपी कानूनगो की अध्यक्षता में छह सदस्यीय समिति का गठन किया था। मैंने इसलिए आपको बता दिए क्योंकि ये सारे नाम आपके पढ़े हुए हैं, आपको याद रहे। हम बढ़ते हैं आगे। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मणिपुर को हम ज़रूर देखेंगे मैप में, क्योंकि ये तो चर्चा में है तो स्टैटिक आपको पता होने चाहिए और क्या क्या पॉइंट्स बन सकते हैं। जैसे कि मणिपुर की कैपिटल क्या है, इम्फाल है। मुख्यमंत्री कौन है, एन बीरेन सिंह है और गवर्नर है अनुसुईया उइके। और यहाँ से ये प्रश्न बन सकता है देखो कि दुनिया की एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क ये कौन सा है, तो आंसर होगा काबुल लामजाओ नेशनल पार्क, मणिपुर में ही है। किस झील पर तैर रहा है, तो लोकटक झील पे। इसे फ्लोटिंग लेक भी कहते हैं और ये नॉर्थ इंडिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। वैसे भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील तो जम्मू कश्मीर की वुलर लेक है। और ये जो काबुल लामजाओ नेशनल पार्क है ना, यहाँ पे एक हिरण पाया जाता है जिसे संगई हिरण कहते हैं। ये यहाँ का स्टेट एनिमल भी है। और आपको याद आएगा एक संगई फेस्टिवल हम मनाते हैं, कहाँ मनाया जाता है, मणिपुर में ही। अभी मणिपुर के काले चावल को जीआई टैग मिला था। मणिपुर के हाथी मिर्च और तमेंगलोंग संतरे को भी जीआई टैग मिला था। अभी हुन थड़ो सांस्कृतिक उत्सव ये मणिपुर में मनाया गया था। योसांग उत्सव मनाया गया यहाँ पे। सुमंग लीला फेस्टिवल यहाँ मनाया जाता है जाता है। संगाई उत्सव मैंने आपको बताया यहाँ मनाया जाता है। और मणिपुर को पोलो खेल का जन्म स्थान माना जाता है। अभी आपको याद होगा इसी साल हमारे जो गृह मंत्री अमित शाह, इन्होंने मणिपुर में 120 फीट ऊंची पोलो प्रतिमा का अनावरण किया था। वैसे एक अमूर फाल्कन फेस्टिवल है, ये भी मणिपुर में मनाया जाता है, ये भी ध्यान रखना। और मणिपुर का मार्शल आर्ट ये है थांगटा, ये भी ध्यान रखना। हम बढ़ते हैं। फिर बताइए, हाल ही में अफ्रीका में हेल्थ केयर विस्तार के लिए ग्लोबल लीडर अवार्ड किसे प्रदान किया गया? तो आंसर होगा जयेश सैनी को। तो अभी जयेश सैनी को अफ्रीका में हेल्थ केयर विस्तार के लिए ग्लोबल लीडर अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया। तो उनके नेतृत्व में लाइफ केयर ग्रुप को पूर्वी अफ्रीका में स्वास्थ्य सेवाओं के विस्तार में उनके उल्लेखनीय योगदान के लिए उन्हें यह अवार्ड मिला है। बाकी अभी 2023 के लिए एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार किसने जीता? रामचंद्र गुहा ने। इकबाल मसीह पुरस्कार 2023 किसने जीता? बाल श्रम उन्मूलन के लिए ललित नटराजन ने। और यंग यूरोलॉजिस्ट पुरस्कार जीता डॉक्टर नित्या अब्राहिम ने। तो ये नाम भी न्यूज में ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी Indian film festival of Melbourne 2023 में डाइवर्सिटी इन सिनेमा पुरस्कार किसे प्रदान किया जाएगा? तो आंसर होगा मृणाल ठाकुर को। तो भारतीय अभिनेत्री हैं मृणाल ठाकुर, इनको Indian film festival of Melbourne 2023 में डाइवर्सिटी इन सिनेमा पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। तो ये Indian film festival of Melbourne, Melbourne का है, ऑस्ट्रेलिया में। ये चौदहवां इसका संस्करण है और ये जो मेलबोर्न का भारतीय फिल्म फेस्टिवल है ना, ये भारत के बाहर भारतीय सिनेमा का सबसे बड़ा महोत्सव है। बाकी अभी नंदिनी गुप्ता का नाम न्यूज़ में है, मिस इंडिया 2023 का खिताब जीता इन्होंने, ये कोटा राजस्थान से है। और माइकल डगलस, तो अभी कांस फिल्म फेस्टिवल 2023 जो कहाँ पे होता है, होता ही फ्रांस में, ये तो अभी 76 नंबर का हुआ। इसमें मानद पाल्मे डी और पुरस्कार इन्हें मिला था। और अब फटाफट से आपका इंतजार खत्म करवाते हुए हम बढ़ते हैं आज की हमारी फटाफट सीरीज की ओर। और, और पहले मैं आपका फटाफट से टेस्ट लूंगा और फटाफट से उसके बाद आपका रिवीजन कराऊंगा। टॉपिक ही बड़ा शानदार है आज का, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। टोटल कितने गोल्स हैं? 17 गोल्स हैं। ये 2 दिन में मैं आपको कवर कराऊंगा, आज और कल। और मैं कमेंट के थ्रू ये जानने की कोशिश करूंगा आप लोगों से कि इसमें से कितने आपको याद है। तो आप लोग मुझे बताना कि कितने आपके प्रश्न सही रहते हैं। और उसके बाद आप लोगों के लिए एक बेस्ट ऑफर लेकर के आया हूं। बेस्ट ऑफर क्या है पहले ही बता दूं क्या? चलो पहले ही बता देता हूं। ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, अगर आप लोगों को ये याद नहीं हो रहे तो इसका ट्रिकी वीडियो मैं बनाने के लिए तैयार हूं। और उसके बाद मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, या आपकी गारंटी मैं ले रहा हूं कि आपको ये सारे टिप्स पे याद होंगे, ऐसे उंगलियों पे, उंगलियों पे डांस करेंगे ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। इतना तो मुझे अपनी ट्रिक पे और अपने आप पे भरोसा है कि जो मैं बोल रहा हूं वो मैं करके दिखा दूंगा। लेकिन बात आपके ऊपर है, क्या वाकई आपको चाहिए ये ट्रिकी वीडियो? अब मुझे कैसे पता लगेगा? हम एक काम करते हैं, हम इस वीडियो का टारगेट रखते हैं। आज, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 5000 लाइक्स का। तो आपको इस वीडियो को जम के शेयर करना है अपने सभी दोस्तों के साथ में। तो अगर वीडियो लोगों को शेयर होगा तो अपने आप लाइक करेंगे अगर पसंद आता है तो। और अगर 5000 लाइक कंप्लीट हो जाते हैं मुझे पता चल जाएगा कि हाँ आप लोगों को चाहिए, और परसों मैं आप लोगों के सामने वो वीडियो लेकर के प्रस्तुत हो जाऊंगा। लेकिन आज आज मैं वेट करूंगा हमारे टारगेट का कि वो पूरा होता है कि नहीं होता। तो अपने दोस्तों के साथ में, अपने जो भी स्टडी ग्रुप है टेलीग्राम पे, व्हाट्सएप पे आपको शेयर करना है बस। चलो पहले आपका टेस्ट लेते हैं। ये रही शीट आपके सामने, वीडियो को पॉज करो और आंसर लगाओ। अब मैं आपको रिवाइज करा देता हूँ। देखो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स कितने हैं? 17 हैं। कब तक पूरा करने का लक्ष्य है? 2030 तक। पहला प्रश्न है अच्छा स्वास्थ्य और जीवन स्तर, ये कौन सा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है? तीसरा है लैंगिक समानता, ये है एसडीजी पांचवा। अगला है सस्ती व स्वच्छ ऊर्जा, ये सातवां है। देखो एग्जाम में हो सकता है ये उल्टा भी पूछ ले, जैसे कि पूछ ले कि, अ, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल सातवां ये कौन सा है, तो आपको ये भी बताना पड़ेगा। और जो मैं आपको ट्रिक बताऊंगा उससे आप कैसे भी कर लो, ये करके नंबर पता कर लो या नंबर पता करके ये आप दोनों में आंसर कर दोगे।
गारंटी ले रहा हूं मेरे दोस्त, गारंटी ले रहा हूं। आपको याद कराने का अगर मेरा लक्ष्य है तो उसे पूरा करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं भी तो जानूं कि आप कितने उत्साहित हो याद करने के लिए, क्योंकि अगर आप ही उत्साहित नहीं होंगे तो फिर मैं याद नहीं करा पाऊंगा। देखते हैं आज आप लोग टारगेट पूरा कर पाते हो नहीं कर पाते, फिर आपके याद कराने का टारगेट मैं पूरा कर दूंगा। अगला क्या है? उद्योग नवाचार और बुनियादी ढांचे का विकास, ये है एस डी जी नाइन। अगला है पानी में जीवन, ये चौदहवां है। लक्ष्य प्राप्ति में सामूहिक हिस्सेदारी, ये सत्रहवां है। और जलवायु परिवर्तन, ये तेरहवां है। और english मीडियम वाले भी आप सुन सकते हैं, english मीडियम में भी ट्रिक बताऊंगा, ऐसी बात नहीं है, english हिंदी दोनों में काम करेगी वो ट्रिक। और ये है टिकाऊ शहरी और सामुदायिक विकास, ये ग्यारहवां है। बताओ आपके कितने प्रश्न सही रहे। बाकी मैं आपको कल के Current Affairs का भी रिवीजन करवा देता हूँ। तो पहला प्रश्न पूछा था मालाबार एक्सरसाइज का आयोजन ये कहाँ पे होना है, तो आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया में। फिर पूछा बैडमिंटन ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? वेंग होंग यांग, ये चाइना के हैं, इन्होंने किसको हराया? एच एस प्रणय को। फिर आपसे पूछा कौन सा देश भारत से हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड के द्वारा निर्मित भारतीय डॉर्नियर्स विमान खरीद रहा है? गुयाना। के द्वारा खोजा गया प्राकृतिक बैक्टीरिया टी सी वन किस रोग के नियंत्रण में सक्षम है? मलेरिया। फिर पूछा गेंडों के संरक्षण के लिए राइनो टास्क फोर्स का गठन की घोषणा की बिहार ने। फिर पूछा कंबोडिया के नए प्रधानमंत्री बने हुन मानेट। फिर पूछा विश्व कैडेट रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कितने पदक जीते? 11। फिर पूछा विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप में व्यक्तिगत खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? तो, तो अदिति स्वामी बनी। और पुरुषों में जीता है ओजस प्रवीण ने। और आखिरी प्रश्न पूछा कि जी ट्वेंटी देशों की कला प्रदर्शनी का शुभारंभ कहाँ हुआ? बिहार में। अब कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था पहला लिक्विड हाइड्रोजन फेरी ये कहाँ पे शुरू किया गया? तो आंसर होगा नॉर्वे में। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।